चे ये गैस कब और कैसे खतम होती है पताई नहीं चलता हे भगवान क्या इसका कोई हल नहीं क्यूं ऐसे बढ़ बढ़ा रही हो भगवान को बुलाओगी तो क्या वो सिलेंडर लाकर देंगे ऐसे मुझे क्यों गूर रही हो इस तरह गैस खतम होना और हाथसों के लिए भगवान को नहीं बुलाना चाहिए हमें ही सावधानी बरतनी चाहिए आज का पेपर पढ़ाना इतने कामों के बीच इन सब को चेक करके याद रख पाना मुम्किन नहीं है हाँ मुम्किन नहीं है आज की भाग दोड़ बरी जिंदगी में इन्हें याद रखना ना मुम्किन है लेकिन हमारी समस्या का एक समाधान है समाधान ओरियंस द्वारा पेश किया गया गैस सेफटी डिवाइस यानि की हमारे जीवन का सुरक्षा कवच ये किस तरह हमारी हाथ सोसी रख्षा करके हमें बचाएगा? ये हुई न बात इसका नाम है गैस सेफटी डिवाइस हमारे जीवन का सुरक्षा कवच आग से होने वाले हाथ सो को रोग कर हमारी रख्षा करता है इस gas safety device को अपने normal regulator की तरह ही fix कर सकते हैं इसके बाद regulator को इसके उपर fix करना होगा अब meter zero पर है, इसके बाद दोनों knobs को on करें on करने के बाद इस meter को दो बार प्रेस करेंगे तो automatically gas टो तक पहुँचेगा प्रेस करने के बाद meter को हम देखेंगे तो इस वक्त cylinder में कितनी मात्रा में gas है ये हम जान पाएंगे Normally cylinder से 640 pounds pressure की मात्रा में gas बाहर आता है उससे हमें normal regulator की द्वारा 320 pounds की मात्रा में स्टो तक gas पहुँचाता है लेकिन अपने gas safety device को fix करने के बाद धिहान देंगे तो आपको 160 pounds कम करके gas को बाहर पहुचाता है ध्यान दीजिए इसके द्वारा आपको 30 दिनों तक आने वाली gas अब 40 दिनों तक तो जरूरी आएगी हम normally स्टो को जला कर उस पर दूद या दूसरी चीज रख कर बाहर चले जाते हैं तो हो सकता है दूद उबल कर स्टो आफ हो जाए इस तरह आफ होने के बाद अगर हम normal regulator यूज़ कर रहे हूँ तो उससे gas पुरा बाहर निकलेगा और वो बाहर निकल कर अगर आप ध्यान दे तो हवा से भारी होने के कारण फर्श पर पूरी तरह से फैल जाएगा आप घर के अंदर आकर switch on करे या दोबारा माचिस की तीली जलाएंगे तो आग से होने वाले खत्रों के chances और अधिक हो जाते हैं लेकिन हमारे gas safety device के इस्तिमाज से आप गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि इस तरह के आग के हाथ से बिल्कुल भी नहीं होंगे अब आप देखिए मैंने माचिस की तीली जला दी और चार ओर इसे मैं ले जा रहे हूँ लेकिन कोई भी आग का हाथ सब बिल्कुल नहीं होगा लेकिन बर्नर के पास जब ले जाओंगी तब ही बर्नर जलता है आपने देखा ना यही है हमारे gas safety device की speciality इस प्रकार बर्नर पर बर्तन को रखने के बाद हमें बच्चों का ख्याल रखना पड़ता है यह दूसरे काम करने होते हैं ऐसे समय में अगर आपकी स्टोकी ट्यूब में छेद हो जाए या फिर वो कट हो जाए तो automatically थोड़ी ही देर में gas पूरा फैल कर बहुत बड़े आपके हाथ से होने के चांसस और अधिक हो जाएंगे लेकिन अपने gas safety device के होते आप गौर करेंगे तो हाथ से की कोई बात ही नहीं है आप खुदी देख लीजे आपने देखा ना बस इतना ही तो automatically 5-10 minutes में हमारा ये device पूरी तरह cut off कर देता है आप देख रहे हैं कि हमारा बनर जल रहा है और घर के बच्चे खेल खेल में अगर इस tube को खीज दे या फिर अचानक इस प्रकार भूल चूक से ये cut भी हो गया तो आप देखेंगे कि automatically हमारा ये store अपने आप off हो जाता है देखा ना अभी आपके सामने ही आपका store off हो गया है उसी प्रकार अगर आप मीटर की सुई पर गौर करेंगे तो आप देख पाएंगे 0 end point आ गया अब इस वक्त अगर आप देखेंगे normally जब ये tube cut हो गया हो तो अचानक tube के cut होने के तुरंद बाद gas leak हो जाती है ऐसे वक्त में अगर हम store on करेंगे तो बहुत बड़ा आग का हाथसा होगा ये आपने सोचा होगा लेकिन आप खुद ही देख लीजे आप ही के आँखों के सामने यहां आग को दिखाती हूँ कुछ भी नहीं हुआ कारण है आप खुद जानते है gas safety device कारण की बिना अगर gas leak हो जाय तो ये device कितनी जल्दी cut off करता है ये बात में खुद आपको दिखाने वाली हूँ आपने देखा ना कितने आद्बुत है इतने कम समय में इसने cut off कर दिया इसकी बावजूत भी अगर कोई हाथसा हो जाए तो आपके लिए है 2 करोड का life insurance पूरे 3 साल की guarantee और 30 साल का life time इससे बहतर रक्षा कवच और कहा ओरियंस का GST रसोई घर का रक्षा कवच हुआ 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 है